लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले हर व्यक्ति सुख आर्थिक संपन्नता और शांती चाहता है मगर इसे हासिल करना इतना भी मुश्किल नहीं है अगर आप अपने घर में सिर्फ जाडू से जुड़ी कुछ बातों का ध्यान रखेंगे तो न सिर्फ आपके घर की कलह खत्म होगी बलकि मा लक्ष्मी का भी वास होगा जाडू का महत तो इससे भी समझा जा सकता है कि रोगों को दूर करने वाली शीदला माता अपने एक हाथ में जाडू लिये रहती हैं जाडू का उपयोग करते समय कुछ खास बातों का ध्यान रखना बहुत आवश्यक होता है सूर्यास्त होने के बाद कभी भी जाड जाडू नहीं लगानी चाहिए माना जाता है कि इससे लक्षमी रूठ जाती है वहीं इसका एक और दर्शन यह भी है कि यदि कोई कीमती वस्तू गिर गई है तो सूर्यास्त के बाद जाडू लगाने से वेड़ देखेगी नहीं और कच्रे के साथ घर से बाहर चली वस्तू शास्त्र के अनुसार जो वेक्ती जाडू को एक ही नियत स्थान पर रखने की बढ़ाय कहीं भी रख देते हैं उनके घर में धन का आगमन प्रभावित होता है इससे उन्हें आर्थिक परिशानियों से गुजरना पड़ता है सपने में जाडू देखने का मतलब हो लखते हैं उसी प्रकार जाडू को भी अपने घर में आने जाने वाले लोगों की नजरों से दूर रखना चाहिए तो छा लगाने वाले पानी में पांच चमश्ट सादा समुदरी नमक मिलाना चाहिए इससे किसी भी नकारात्मा कूर्जा को कम किया जा सकता है